सभी का हमारे चैनल लर्निंग यूनिवर्स में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम डीओई द्वारा जारी वर्कशीट नंबर 53 जो कि नाइन्थ क्लास की सामाजिक विज्ञान की इतिहास के हिस्से से ली गई है और आपका जो इतिहास का चैप्टर है फ्रांसीसी क्रांति, उसके बारे में ये वर्कशीट है और आपकी ये वर्कशीट 12 तारीख के लिए है। तो हम इस वर्कशीट को आज पढ़ेंगे और फ्रांसीसी क्रांति का जो पार्ट फाइव है, पार्ट फोर तक आप लोग पिछली वर्कशीट में पढ़ चुके हैं। जिसमें पार्ट फाइव है, जिसमें कि उदार गणतंत्र, पुनः राजतंत्र की ओर और नेपोलियन के बारे में कैसे उसने फ्रांस पे कब्जा किया और फ्रांस में नई प्रणाली लागू की, नेपोलियन संहिता क्या थी, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। तो वीडियो में आप पूरा हमारे साथ बने रहिएगा और इसको समझते हैं। तो पहला है टॉपिक आपका सत्रह सौ चौरानवे से निन्यानवे उदार गणतंत्र। जैसा कि हमें पता है कि पिछले में हमने जो वर्कशीट थी उसमें पढ़ा था कि नेशनल कन्वेंशन ने क्या-क्या सुधार किए थे, क्या-क्या कार्य किए थे और कैसे एक नई प्रशासन व्यवस्था को लागू करने का प्रयास किया था। आगे है, नेशनल कन्वेंशन ने एक संविधान का निर्माण करके कार्यपालिका का उत्तरदायित्व पाँच सदस्यीय निदेशक मंडल या डायरेक्टरी को सौंपा। जो नई नेशनल कन्वेंशन थी उसने कार्यपालिका, अब आपको पता होना चाहिए विधायिका कार्यपालिका क्या होती है। तो आप आठवीं में आपने पढ़ा होगा जो आपका प्रशासन होता है, कार्यपालिका, विधायिका, संसद क्या होती है सब। तो उसके आगे आप ये समझिए कि कार्यपालिका क्या होती है। तो कार्यपालिका मतलब यानी कि जो प्रशासन में कार्य करने के मानी जो कानून होते हैं, कानून के हिसाब से कार्य करने का जो दायित्व होता है वो कार्यपालिका का होता है। नेशनल कन्वेंशन के बाद फ्रांस में डायरेक्टरी का शासन शुरू हुआ। अब नेशनल कन्वेंशन ने क्या किया, पाँच सदस्यीय निदेशक मंडल को दे दिया शासन करने के लिए। अब ये डायरेक्टरी का शासन शुरू हुआ जो कि सत्रह सौ पंचानवे से निन्यानवे तक चला, यानी चार वर्ष तक डायरेक्टरी का शासन चला। डायरेक्टरी का शासन अव्यवस्थित और कठिनाइयों भरा था। अब इनका भी शासन कैसा रहा, बहुत सही नहीं रहा, इसमें कई सारी कठिनाइयाँ और अव्यवस्थाएं रही। क्या क्या रही अब देखते हैं। संचालक मंडल को सशस्त्र सेनाओं के नियंत्रण एवं सेनाध्यक्षों की नियुक्ति, फ्रांस की ओर से संधि करने या युद्ध करने का अधिकार प्राप्त था। अब जो निदेशक मंडल थे उनको ये मान सकते हैं कि वो सरकार थे, जैसे हमारे देश की सरकार किससे युद्ध करना है किससे नहीं, कहाँ संधि करनी है, कैसे शासन चलाना है, ये सरकार करती है। तो उस समय फ्रांस में वो काम कौन कर रहा था, डायरेक्टर यानी निदेशक मंडल। संचालक मंडल के सामने सबसे प्रमुख समस्या थी युद्ध की समस्या।
पहली समस्या क्या थी? युद्ध की समस्या। अगर प्रश्न पूछेगा कि डायरेक्टरी यानी जो निदेशक मंडल है उसके सामने क्या समस्याएँ थी, तो आप पहला लिखेंगे युद्ध की समस्या। दूसरी, डायरेक्टरी के सदस्य अनुभवहीन थे, अयोग्य और भ्रष्ट थे। जैसा कि आपको पता है, जब सत्ता मिल जाती है तो भ्रष्टाचार के बहुत सारे लोग भ्रष्ट हो जाते हैं, भ्रष्टाचार के बहुत सारे दोषारोपण होने लगते हैं। तो वही डायरेक्टरी के साथ हुआ, सदस्य उसके अनुभवहीन थे और भ्रष्ट हो गए। डायरेक्टरी के शासनकाल में तरह तरह की गड़बड़ी फैली, बेकारी बढ़ गई, व्यापार ठप पड़ गया और विदेश नीति भी कमज़ोर पड़ गई। अब आपको पता है जब प्रशासक जो होगा वो कमज़ोर होगा, उसका दूरदृष्टि नहीं होगी, वो भ्रष्ट होगा, तो शासन तंत्र जो होगा वो खराब हो जाएगा और लोग परेशान होंगे, भ्रष्टाचार बढ़ेगा, व्यापार खराब हो जाएगा और आपकी दे, जो देश की साख है वो गिर जाती है, तो उससे विदेश नीति भी कमज़ोर पड़ जाती है। ऐसी स्थिति में फ्रांस की जनता को एक ऐसे नेतृत्व की आवश्यकता महसूस हो रही थी जो देश के अंदर और बाहर शांति स्थापित कर सके तथा विदेशी शक्तियों को परास्त कर सके। अब फ्रांस की जो अवस्था थी वो फिर गड़बड़ हो चुकी थी जैसे पहले थी। तो अब जनता को यह आवश्यकता थी कोई ऐसा शासक मिले, कोई ऐसा एक व्यक्ति आए जो ऐसा शासन स्थापित करे कि विदेशी शक्तियों को परास्त कर सके और फ्रांस के अंदर और बाहर शांति स्थापित कर सके। और इसी काल में नेपोलियन प्रथम ने सैन्य विजयों द्वारा फ्रांस के सम्मान को स्थापित किया। अंततः डायरेक्टरेट का शासन का अंत कर सत्ता पर नियंत्रण स्थापित किया। और इसी बीच नेपोलियन का उदय हुआ। उसने अपनी सैन्य विजयों से जो उसके विदेशी शक्तियाँ थीं उनको परास्त किया, फ्रांस में एक नई व्यवस्था कायम की और डायरेक्टरी का उसने अंत कर दिया और पूरी सत्ता अपने हाथ में नियंत्रित कर ली। ये आपका उदार गणतंत्र का जो हिस्सा था वो था। आगे पढ़ते हैं, क्योंकि डायरेक्टरी कब समाप्त हो गई? सत्रह सौ निन्यानवे में। शुरू कब हुई थी? सत्रह सौ पंचानवे में। तो ये था डायरेक्टरी का शासन। अब सत्रह सौ निन्यानवे से अठारह सौ चौदह यानी पुनः राजतंत्र की ओर। राजतंत्र की ओर का मतलब कि जब नेपोलियन आ गया तो वो उसने अपनी बहुत सारी जो शक्तियाँ थी अपने पास ही निहित कर ली, तो वो गणराज्य नहीं रह गया बल्कि राजतंत्र की तरह रह गया। उसी की सारी जो योजना कार्यप्रणाली थी लागू होती थी। सत्रह सौ निन्यानवे में नेपोलियन प्रथम ने डायरेक्टरी के शासन का अंत किया, फ्रांस का प्रथम काउंसिल बना और अठारह सौ चार में उसने अपने को सम्राट घोषित कर दिया। अब देखिए, फ्रांस की जनता ने फ्रांस की क्रांति करके क्या किया था? राजतंत्र को हटा करके गणतंत्र लाया था, लेकिन 804 तक आते आते नेपोलियन ने खुद को सम्राट यानी राजा घोषित कर दिया, यानी फिर फ्रांस में राजतंत्र आ गया। और इस तरह नेपोलियन ने के साम्राज्यवादी शासन की शुरुआत की। और नेपोलियन ने फिर क्या किया? साम्राज्यवादी शासन, मतलब दूसरे राज्यों को विजित करके अपने में मिला लेना और उन पर शासन करना। जैसे ब्रिटेन साम्राज्यवादी था और भारत पर शासन करता था, हम उससे गुलाम थे, हम ब्रिटेन के कब्जे में थे और हमारे यहाँ ब्रिटिश का रूल चलता था।
नेपोलियन ने अपने विजयी अभियानों द्वारा यूरोप का राजनीतिक भूगोल बदल दिया। पूरे यूरोप का राजनीतिक भूगोल यानी बहुत सारे यूरोपीय हिस्सों को उसने जीत कर अपने में मिला लिया और उसने पूरे यूरोप का भूगोल बदल दिया। उसने 1812 में बारह में रूस पर आक्रमण किया, जहाँ सर्दी और वातावरण से उसकी सेना को बहुत क्षति हुई। यहीं से उसका पतन शुरू हुआ और 18 जून 1815 में वाटरलू के युद्ध में अंतिम पराजय के पश्चात नेपोलियन को सेंट हेलेना में बंदी बना दिया गया। 1821 में उसकी मृत्यु हो गई। अब देखते हैं 1812 तक तो सब कुछ सही चलता रहा, लेकिन 1812 में उसने रूस पर आक्रमण कर दिया। क्योंकि रूस बहुत ठंडा प्रदेश है और फ्रांस के लोग जो हैं, फ्रांस की जो सेना थी उसकी यूरोप की, उसे इतने ठंडे प्रदेश में लड़ने का और वहाँ पे समय ज़्यादा समय तक रहने का अनुभव नहीं था, उनके पास खाद्य सामग्री नहीं थी और उससे उनकी सेना को बहुत क्षति पहुँची। जब उसकी सेना कमज़ोर हो गई, फिर 1815 में वाटरलू का युद्ध हुआ जिसमें वो पराजित हो गया। तो पराजित हो गया, उसको बंदी बना के सेंट हेलेना द्वीप में भेज दिया गया, जहाँ पे वो 1821 में मर गया। तो आपको पता होना चाहिए किस युद्ध में नेपोलियन पराजित हुआ। 1815 के युद्ध में वाटरलू में। कहाँ भेजा गया? सेंट हेलेना के द्वीप में। मरा कब? 1821 में। फ्रांस की सिविल संहिता नेपोलियन प्रथम द्वारा 1804 में फ्रांस में लागू की गई थी, लेकिन इसी बीच 1804 में उसने फ्रांस में एक सिविल संहिता लागू की थी। इसे नेपोलियन कोड भी कहते हैं। इस संहिता को बनाने में पुरातन एवं नवीन कानूनों का समन्वय किया गया था। इस संहिता को बनाने में क्या किया गया था? पुरातन और नवीन कानूनों का समन्वय किया गया था। जैसे आप देखते हैं भारत में संविधान है, तो संविधान में बहुत सारी पुरानी, नई, विदेशी, देसी बहुत सारे विचार हैं और चीज़ें हैं। दूसरे देश के संविधान से कुछ चीज़ें लेकर के संविधान को बनाया गया है। तो ऐसी चीज़ें नेपोलियन ने भी करने का प्रयास किया। नेपोलियन की संहिता में क्या था कि जन्म के आधार पर दिए गए विशेषाधिकार बंद कर दिए गए, यानी कोई जन्म के आधार पर अमीर, गमीर, गरीब, उच्च, ऊंच वर्ण, निम्न वर्ण नहीं होगा, सब समान होंगे, किसी का विशेषाधिकार नहीं होगा। यानी कुलीन वर्ग में पैदा होगा तो ऐसा नहीं उसको विशेष अधिकार मिलेंगे, और जो गरीब घर में पैदा होगा उसको विशेष अधिकार नहीं मिलेंगे। विशेषाधिकार उसने क्या किया? खत्म कर दिया। धर्म की स्वतंत्रता प्रदान की गई तथा इसमें कहा गया कि सरकारी नौकरियों उनको मिले जो सर्वाधिक योग्य हों। धर्म की स्वतंत्रता यानी सबको अपने हिसाब से धर्म पालन करने की स्वतंत्रता दी गई और सरकारी नौकरी केवल उसे ही मिलेगी जो योग्य होगा। ऐसा नहीं है कि वर्ग के हिसाब से। पहले सरकारी नौकरियों पर कुलीन वर्ग का ही कब्जा होता था। बाप जैसे जो सामंत होते थे, सामंत का बेटा ही सामंत, उत्तराधिकार का नियम और वही सब नौकरियों में रहते थे। लेकिन उसने क्या किया, एक कॉम्पिटिटिवनेस लाया और सरकारी नौकरी, जैसे अब हमारे यहाँ क्या होता है, एग्ज़ाम होती है, जो सबसे अच्छे होते हैं वो सेलेक्ट होते हैं, ऐसे वहाँ भी जो योग्य थे उनको सरकारी नौकरी मिलेगी। ज्यूरी की सहायता से खुले में मुकदमे सुनने की व्यवस्था की गई। अब क्या किया, एक ज्यूरी यानी एक न्यायाधीशों का एक संघ होगा, वो खुले में न्याय सबको मुकदमे की सुनवाई करेगा, जिससे पारदर्शिता रहे कि सबको यह एहसास हो कि उनका कानून के सामने बराबर का उनको अधिकार है और उनके साथ न्याय होगा।
कानून के समक्ष सबकी समानता के सिद्धांत को विधि संहिता में स्थान दिया गया और यह बताया गया कानून के समक्ष सब समान है। ऐसा नहीं है कि उच्च उच्च वर्ग, निम्न वर्ग, जो अमीर गरीब हैं उनके साथ कुछ भेदभाव होगा, जो पहले होता था वो समाप्त कर दिया गया। व्यक्तिगत संपत्ति के सिद्धांत को मान्यता दी गई। भूमि पर स्वामी के अधिकार को इतना ठोस बनाया गया जितना वह पहले कभी नहीं था, इसलिए छोटे किसान नेपोलियन का समर्थक बन गया। व्यक्तिगत यानी पहले क्या होता था कि संपत्ति व्यक्तिगत नहीं होती थी, जो कुलीन वर्ग होता था, जो पादरी होते थे और जो सामंत होते थे, इन्हीं के पास संपत्तियाँ होती थी। जो किसान था, मजदूर वर्ग था, ये संपत्ति विहीन होते थे। लेकिन अब जिसकी जो उस पर कार्य कर रहा, संपत्ति पर रखने का व्यक्तिगत अधिकार दे दिया गया है, यानी राज्य की संपत्ति ना हो कि उस व्यक्ति की संपत्ति है। तो भूमि पर स्वामी का अधिकार को ठोस बना दिया गया, यानी जो उस भूमि का स्वामी है अब उसी की वह भूमि रहेगी, राज्य उसमें दखलंदाजी नहीं दे सकता। इससे क्या हुआ, जो छोटे मोटे किसान हुआ करते थे जिनके पास भूमि नहीं थी, जब उनको या भूमि जो थोड़ी बहुत थी बार बार उनसे छीन ली जाती थी अपने हिसाब से राज्य जैसे कानून बनाए, तो वो चीज़ें हट गई, तो वो किसान उसके समर्थक बन गए, क्योंकि उनको लगा कि ये भूमि पे मेरा अधिकार है और ये नेपोलियन के कानून के कारण बना है, तो वो नेपोलियन के एकदम समर्थक बन गए। नेपोलियन प्रथम का कानून संहिता उनका स्थायी कार्य सिद्ध हुआ। नेपोलियन ने स्वयं इस कानून संहिता के महत्व को स्वीकार करते हुए कहा था, मेरा वास्तविक गौरव मेरी चालीस युद्धों की विजय में नहीं, मेरी विधि संहिता में। संहिता ही ऐसी है जो कभी ना मिट सकेगी और चिरस्थायी सिद्ध होगी। और नेपोलियन ने कहा था कि उसका जो गौरव, यानी उसका जो गौरव नेपोलियन ने जो प्राप्त किया वो उसकी चालीस युद्धों में विजय से नहीं हुआ, बल्कि उसने जो विधि संहिता बनाई थी उस विधि संहिता ने लोगों को इतना उसके नेपोलियन के प्रति जोड़ दिया, उनको इतना सशक्त बना दिया, प्रशासन को इतना सशक्त बना दिया कि जो बहुत अस्थायी थी और कभी ना मिटने वाली थी। ये नेपोलियन ने खुद स्वीकार किया था। तो ये आज की वर्कशीट में हमने ये जो अध्ययन किया कि नेपोलियन की विधि संहिता क्या थी, कैसे उसने जो डायरेक्टरेट का शासन था उसको समाप्त किया, क्या नए कानून लाए, ये सब चीज़ें थी। अब प्रश्न है कि पहला प्रश्न है, डायरेक्टरी के शासन में क्या-क्या कठिनाइयाँ थी। तो ऊपर बच्चों जैसा हमने बताया कि युद्ध की कठिनाइयाँ, जो उसके सदस्य वो भ्रष्ट थे और प्रशासन में गड़बड़ी होने लगी थी, ये सारी जो कठिनाइयाँ थी ऊपर के जो पहले पैराग्राफ हैं उसमें आपने पढ़ा है, तो आपको वहाँ से लिखना है। दूसरा, नेपोलियन प्रथम किस प्रकार शासन पर अपना नियंत्रण स्थापित करने में सफल हुआ। देखिए, जब डायरेक्टरी के शासन में फ्रांस में कुव्यवस्था फैल गई, व्यापार ठप हो गया, क्या बोलते हैं कि विदेश नीति कमज़ोर पड़ गई, तो उसी समय नेपोलियन ने अपने युद्धों से फ्रांस को और फ्रांस की जनता को एकत्रित किया और संगठित किया और डायरेक्टरी को भंग करके उसे अपने कंट्रोल में ले लिया।
नेपोलियन संहिता का क्या महत्व है? तो नेपोलियन संहिता का महत्व क्या रहा ये आपको खुद बना के लिखना पड़ेगा कि क्या महत्व रहा। लोग उसने विशेषाधिकार खत्म कर दिए, इससे समानता आई, हाँ, प्रतियोग प्रतियोगिता को बढ़ावा मिला क्योंकि सरकारी नौकरी में योग्य लोगों को आने का मौका मिला। तो ऐसे कई सारे महत्व हैं जो आप लिख सकते हैं। अगला है, नेपोलियन संहिता में दिए गए किन कानूनों और प्रावधानों को आप भी अपने लिए महत्वपूर्ण मानते हैं? तो आप अपने हिसाब से आपके लिए क्या महत्वपूर्ण है वो मानेंगे। जैसे अगर मुझे हो तो जन्म के आधार पर विशेषाधिकार को ख़त्म कर देना, सरकारी नौकरियों में योग्य लोगों को आने की व्यवस्था करना, खुले में मुकदमे सुनने की व्यवस्था करना, भूमि पर स्वामी का अधिकार को ठोस बनाया जाना, ये कुछ ऐसे उसकी विधि संहिता के कानून और प्रावधान हैं जो मेरे हिसाब से मेरे लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि ये समानता और शासन में पारदर्शिता लाते हैं, जो गरीब और वंचित वर्ग के लोग हैं उन्हें भी सशक्त बनाते हैं। तो बच्चों, ये आज आपकी वर्कशीट रही नाइन्थ क्लास की, जो कि फ्रांसीसी क्रांति से संबंधित है। आशा है आपको ये वर्कशीट आपने अच्छे से पढ़ी, समझी और आप इस क्वेश्चन को हल करने में सक्षम हो सकेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो आप अपने दोस्तों तक भी शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी बच्चों का धन्यवाद। आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए ताकि जितनी भी हम नई वीडियोस डाउन आपको यहाँ पे अपलोड कर सकें वो आप तक पहुँचती रहे। धन्यवाद।